हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel TargetCivilServices में। आज है 29 जुलाई और आज के इस लेक्चर में हम दोस्तों बात करने वाले हैं 29 जुलाई से जितने भी करंट अफेयर्स के क्वेश्चन बनने वाले हैं सारे क्वेश्चन को इस लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे। और साथ ही दोस्तों इन करंट अफेयर्स के क्वेश्चन से जो भी महत्वपूर्ण पॉइंट बनेंगे उन्हें भी हम देखने वाले हैं। सबसे पहले यहाँ पे हम दोस्तों बात करते हैं जो लास्ट क्लास में आपसे क्वेश्चन पूछा गया था कि निम्नलिखित में से कौन सी जोड़ी में क्रमशः एक संक्रामक और एक असंक्रामक रोग है। दोस्तों इसका जो सही जवाब है वो है ऑप्शन टू एड्स और कैंसर। मैं आपको बता दूं कि एक संक्रामक रोग दोस्तों एड्स होता है और एक असंक्रामक रोग कैंसर होता है, ये आपको पता होना चाहिए। यहाँ पे हम दोस्तों बात कर रहे हैं रोग की, मतलब डिसीज़ की, तो दो प्रकार के रोग होते हैं, एक होते हैं संक्रामक रोग और दूसरे होते हैं असंक्रामक रोग। संक्रामक रोग की अगर हम बात करें दोस्तों तो यह सजीव कारकों से फैलते हैं। यहीं पे असंक्रामक रोग की बात करें दोस्तों तो यह निर्जीव कारकों से फैलते हैं। यहाँ पे हम दोस्तों बात कर लेते हैं संक्रामक रोग के उदाहरण की, तो ये दोस्तों कौन से है, तो टाइफाइड हो गया, एड्स हो गया, न्यूमोनिया हो गया, मलेरिया, यह दोस्तों एक संक्रामक रोग है। यहीं पे असंक्रामक रोग की बात करें तो यह दोस्तों कैंसर है, ये आपको याद रखना है। तो करेक्ट आंसर है ऑप्शन टू। और अब चलते हैं दोस्तों लास्ट क्लास में जो क्वेश्चन किए थे उनके रिवीजन की ओर। रिवीजन का पहला क्वेश्चन है कि किस राज्य की सरकार ने फैमिली डॉक्टर प्रोजेक्ट को लागू किया है। दोस्तों फैमिली डॉक्टर प्रोजेक्ट को लागू किया गया है आंध्र प्रदेश राज्य की सरकार के द्वारा। यहाँ पे करेक्ट आंसर है ऑप्शन टू। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों कि प्रतिवर्ष कारगिल विजय दिवस कब मनाया जाता है? दोस्तों इसे प्रतिवर्ष 26 जुलाई को मनाया जाता है। यहाँ पे करेक्ट आंसर है ऑप्शन फोर। अगला क्वेश्चन है कि अंतर्राष्ट्रीय पुरुष टी ट्वेंटी क्रिकेट के इतिहास में शतक लगाने वाले सबसे कम उम्र के बल्लेबाज कौन बने हैं? दोस्तों यह बने हैं गुस्ताव मैक्योन, जो कि फ्रांस से अपना संबंध रखते हैं। करेक्ट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन टू। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों कि किस राज्य के बराक भुवन वन्य जीव अभ्यारण्य निर्माण के प्रस्ताव को मंजूरी दे दी गई है? तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि असम राज्य के बराक भुवन वन्य जीव अभ्यारण्य के निर्माण के प्रस्ताव को मंजूरी मिल गई है। करेक्ट आंसर है ऑप्शन वन असम। अगला क्वेश्चन दोस्तों कि formula one race grand prix 2022 का जो खिताब है वह किसने जीता है? इसमें जो फ्रेंच ग्रैंड प्रिक्स का जो खिताब है वह मैक्स वेरस्टपेन ने जीत लिया है। राइट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन टू। अगला क्वेश्चन है कि विश्व बैंक के मुख्य अर्थशास्त्री किसे नियुक्त किया गया है? दोस्तों वर्ल्ड बैंक के जो चीफ इकोनॉमिस्ट है वह नियुक्त किया है इंदरमित ग्रिल को। करेक्ट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन वन।
और अब दोस्तों हम शुरुआत कर रहे हैं आज के Current Affairs की। और अभी तक आपने हमारे लेक्चर को लाइक नहीं किया है तो लाइक जरूर कर दे, शेयर भी करें। अगर आप इस चैनल पर नए हो दोस्तों इसे सब्सक्राइब भी जरूर कर ले। आपके लिए क्वेश्चन है दोस्तों कि 2025 महिला ओडीआई विश्व कप की जो मेजबानी है वह कौन सा देश करेगा? दोस्तों इसकी मेजबानी करने वाला है हमारा देश भारत। यहाँ पे करेक्ट आंसर है ऑप्शन वन। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद मतलब आईसीसी ने 26 जुलाई को घोषणा की है कि भारत 2025 में महिला ओडीआई विश्व कप की मेजबानी करेगा। दोस्तों भारत ने आखिरी बार 2013 में महिला विश्व कप की मेजबानी की थी। साथ ही यहाँ पे मैं आपको बता दूं दोस्तों कि बांग्लादेश 2024 में महिला टी ट्वेंटी विश्व कप की मेजबानी करेगा, जबकि 2026 में संस्करण इंग्लैंड में दोस्तों आयोजित किए जाएंगे। तो यहाँ पे आपको याद क्या रखना है कि 2025 महिला ओडीआई विश्व कप की जो मेजबानी है वह कौन सा देश करने वाला है? तो हमारा देश भारत करने वाला है। यहाँ पे हम दोस्तों बात कर लेते हैं आईसीसी की, मतलब इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल की, जिसकी स्थापना दोस्तों 15 जून, डेट आपको याद रखना है, 15 जून 1909 को की गई थी। मैं आपको बता दूं इसका जो मुख्यालय है दोस्तों वह दुबई संयुक्त अरब अमीरात में स्थित है। साथ ही दोस्तों यहाँ पे अध्यक्ष वर्तमान में कौन है इसके, तो यह ग्रेग बार्कले है और सीईओ जेफ अलार्डिस है। तो यह सभी महत्वपूर्ण पॉइंट है आईसीसी से जो आपको याद रखना है। और अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। और आपके अगला क्वेश्चन दोस्तों कि sir Winston Churchill leadership award से हाल ही में किस नेता को सम्मानित किया गया है? दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ये जो sir Winston Churchill leadership award है इसे सम्मानित किया है, इसे सम्मानित किया है दोस्तों यूक्रेन के प्रधानमंत्री व्लादिमीर ज़ेलेंस्की को। करेक्ट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन टू। और आप देख सकते हो दोस्तों ये है यूक्रेन के प्रधानमंत्री ज़ेलेंस्की। दोस्तों मैं आपको बता दूं, दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ब्रिटिश प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन ने यूक्रेनी राष्ट्रपति व्लादिमीर ज़ेलेंस्की को दोस्तों sir Winston Churchill leadership award से सम्मानित किया है। ज़ेलेंस्की ने दोस्तों लंदन कार्यालय में एक समारोह के दौरान वीडियो लिंक के द्वारा यह पुरस्कार स्वीकार किया है। तो यहाँ पे दोस्तों आपको क्या याद रखना है कि sir Winston Churchill leadership award से किसे सम्मानित किया है, तो यह यूक्रेन के प्रधानमंत्री वोलोदिमीर ज़ेलेंस्की को सम्मानित किया है। यहाँ पे करेक्ट आंसर है दोस्तों ऑप्शन टू। और आपके लिए अगला क्वेश्चन दोस्तों कि हाल ही में भारत में कितने नए रामसर स्थल घोषित किए गए हैं? दोस्तों मैं आपको बता दूं कि भारत में हाल ही में पांच नए रामसर स्थल घोषित किए गए हैं। यहाँ पे करेक्ट आंसर है ऑप्शन टू। दोस्तों भारत ने अंतर्राष्ट्रीय महत्व के पांच नए आर्द्रभूमि स्थल नामित किए हैं। मैं आपको बता दूं तमिलनाडु में दोस्तों तीन आर्द्रभूमि स्थल जिनके नाम हम बात कर लेते हैं, करी किलो पक्षी अभ्यारण्य, दूसरा है दोस्तों पल्लीकरनई मार्स रिजर्व फॉरेस्ट और तीसरा है दोस्तों पिंचवरम मैंग्रोव वन। यहीं पे हम दोस्तों बात करें मिजोरम में एक, पाला आर्द्र भूमि और मध्य प्रदेश में दोस्तों एक आर्द्र भूमि जिसका नाम है शाक्य सागर, इसे दोस्तों रामसर साइट में शामिल कर लिया है। इस प्रकार दोस्तों देश में रामसर स्थल की जो संख्या है वह उनचास से बढ़कर चौवन हो गई है। याद रखना अब रामसर स्थल कितने हैं दोस्तों भारत में, तो 54 मतलब चौवन है। यहाँ पे हम दोस्तों बात करते हैं रामसर साइट की, तो रामसर साइट एक आर्द्र भूमि स्थल है जिसे रामसर कन्वेंशन के तहत अंतर्राष्ट्रीय महत्व के लिए नामित किया गया है। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ये जो रामसर है यह ईरान में एक शहर है, ये आपको पता होना चाहिए। यहाँ पे दोस्तों मैं आपको बता दूं कि यह यूनेस्को द्वारा 1971 में स्थापित एक अंतर सरकारी पर्यावरण संधि है जिसे 1975 में लागू किया गया था। भारत की पहली रामसर स्थल की बात करें दोस्तों तो यह कौन सी है, तो उड़ीसा में स्थित जो चिल्का झील है यह भारत की पहली रामसर साइट है, यह आपको पता होना चाहिए। तो याद रखना है दोस्तों आपको कि भारत में कितने नए स्थल घोषित किए गए हैं, तो 5 रामसर साइट घोषित किए गए हैं। यहीं पे आपको याद रखना है कि अब कुल कितने रामसर साइट हो गए भारत में, तो चौवन मतलब 54 हो गए हैं। और अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। और आपके लिए अगला क्वेश्चन दोस्तों कि के टू पर चढ़ने वाली पहली बांग्लादेश महिला कौन बनी है। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि पाकिस्तान में स्थित जो ये दूसरी सबसे बड़ी ऊंची चोटी है जिसका नाम है केटू, इस पर चढ़ने वाली दोस्तों पहली बांग्लादेशी महिला कौन बन गई है, तो यह वसीफा नाजरीन बन गई है। यहाँ पे करेक्ट आंसर है दोस्तों ऑप्शन वन, वसीफा नाजरीन दोस्तों केटू पर चढ़ने वाली पहली बांग्लादेश महिला बनी है। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि पर्वतारोही वसीफा नाजरीन पाकिस्तान की दूसरी सबसे ऊंची चोटी केटू जो कि 8611 मीटर या 28,251 फीट ऊंची, इस पर चढ़ने वाली दोस्तों यह पहली बांग्लादेशी महिला बन गई है। यहाँ पे करेक्ट आंसर हो गया ऑप्शन वन वसीफा नाजरीन। और अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। और आपके लिए अगला क्वेश्चन दोस्तों कि भारत के किस शहर में चौवालीसवें शतरंज ओलंपियाड का आयोजन हो रहा है। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि 28 जुलाई से भारत में चौवालीसवें शतरंज ओलंपियाड का आयोजन शुरू हो गया है और इसका जो उद्घाटन है वो किसने किया है, तो हमारे देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने किया है। करेक्ट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन टू चेन्नई। दोस्तों 1927 से आयोजित हो रही इस प्रतिष्ठित प्रतियोगिता की जो मेजबानी है वह भारत में पहली बार और 30 साल बाद एशिया में हो रही है। मैं आपको बता दूं कि इस प्रतियोगिता में दुनिया भर के 189 दोस्तों देश भाग लेंगे। साथ ही दोस्तों यहाँ पे आपको याद रखना है कि जो चौवालीसवें शतरंज ओलंपियाड है इसका आधिकारिक शुभंकर क्या है, तो यह थम्बी है। और आप देख सकते हो दोस्तों ये है इसका आधिकारिक शुभंकर थम्बी। दोस्तों यहाँ पे हम बात कर लेते हैं विश्व शतरंज महासंघ की, मतलब इंटरनेशनल चेस फेडरेशन की। तो दोस्तों जितने भी शतरंज के खेल होते हैं विश्व में उन्हें रेगुलेट कौन करता है, तो फिडे रेगुलेट करता है। यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि फिडे की जो स्थापना है, मतलब विश्व शतरंज महासंघ की जो स्थापना है दोस्तों, वह 20 जुलाई डेट याद रखना 20 जुलाई 1924 को की गई थी और इसका मुख्यालय दोस्तों लुसाने स्विट्जरलैंड में स्थित है। और वर्तमान में इसके अध्यक्ष कौन है? तो यह आर कड़ी डवर कोवेच है, ये आपको पता होना चाहिए। तो याद रखना दोस्तों यह सभी महत्वपूर्ण पॉइंट है विश्व शतरंज महासंघ से जो आपको याद रखना है। राइट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन थर्ड चेन्नई। भारत के दोस्तों चेन्नई शहर में चौवालीसवें शतरंज ओलंपियाड का आयोजन हो रहा है। करेक्ट आंसर क्या है यहाँ पे? ऑप्शन थर्ड। और आपके लिए अगला क्वेश्चन दोस्तों कि अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष मतलब आईएमएफ ने वित्त वर्ष 2022-23 के लिए जुलाई 2022 में भारत की जो विकास दर है वो दोस्तों कितने प्रतिशत रहने का अनुमान लगाया है। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष ने जो अनुमान लगाया है दोस्तों सात दशमलव चार रहने का। करेक्ट आंसर है ऑप्शन थर्ड। दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष ने वित्त वर्ष 2022-23 के लिए भारत की जो विकास दर है इसके अनुमान में दोस्तों आठ दशमलव दो प्रतिशत से घटकर सात दशमलव चार प्रतिशत कर दिया है। वित्त वर्ष 2022-23 के लिए विकास दर भारत के लिए घोषित की है। यहाँ पे दोस्तों आठ दशमलव दो प्रतिशत पहले थी, लेकिन अब अनुमान लगाया जा रहा है कि यह कितना हो जाएगा, सात दशमलव चार प्रतिशत, मतलब घटकर यह सात दशमलव चार प्रतिशत हो जाएगा। इससे कुछ दिन पहले ही दोस्तों एशियाई विकास बैंक ने भी वित्त वर्ष 2023 के लिए भारत का जो विकास अनुमान है वह सात दशमलव पाँच से घटकर सात दशमलव दो प्रतिशत कर दिया था। यहाँ पे हम दोस्तों बात कर लेते हैं अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की, मतलब इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड की। तो दोस्तों इसकी जो स्थापना है वह 27 दिसंबर, याद रखना 27 दिसंबर 1945 को की गई थी और इसका मुख्यालय दोस्तों वाशिंगटन डीसी अमेरिका में स्थित है। इसके सदस्य देश की बात करें तो यह 190 है। साथ ही यहाँ पे आपको याद रखना है कि इसके अध्यक्ष कौन है दोस्तों, तो यह क्रिस्टालिना जॉर्जिया है। याद रखना दोस्तों अध्यक्ष कौन है, तो यह क्रिस्टालिना जॉर्जिया है। इसके मुख्य अर्थशास्त्री कौन है, तो यह गीता गोपीनाथ है। यह आपको याद रखना है। तो याद रखना दोस्तों यह सभी महत्वपूर्ण पॉइंट है अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष से जो आपको याद रखना है। और अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। और आपके लिए अगला क्वेश्चन दोस्तों कि पेटीएम पेमेंट्स सर्विसेज लिमिटेड के नए सीईओ कौन बने हैं। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ये जो पेटीएम पेमेंट्स सर्विसेज लिमिटेड है इसके नए सीईओ बने हैं नकुल जैन। करेक्ट आंसर है ऑप्शन टू। और आप देख सकते हैं दोस्तों ये है नकुल जैन। दोस्तों Nakul Jain Paytm payments services limited के नए सीईओ बने हैं और इन्होंने प्रवीण शर्मा का स्थान लिया है। यहाँ पे हम दोस्तों बात कर लेते हैं पेटीएम की, जिसकी स्थापना अगस्त 2010 को की गई थी और इसके संस्थापक कौन है, तो यह विजय शेखर शर्मा है। दोस्तों साथ ही आपको याद रखना है कि पेटीएम का जो मुख्यालय है वह नोएडा उत्तर प्रदेश में स्थित है। यहाँ पे हम दोस्तों बात कर लेते हैं जो हाल ही में कुछ सीईओ नियुक्त किए गए थे, जैसे कि हम बात करें नेशनल स्टॉक एक्सचेंज की, जिसके सीईओ कौन है दोस्तों, तो यह आशीष कुमार चौहान है। और नीति आयोग के सीईओ परमेश्वरम अय्यर है। और साथ ही दोस्तों आपको याद रखना है कि दूरसंचार कंपनी वोडाफोन आइडिया के जो नए सीईओ है वह अक्षय मुंद्रा बने हैं। तो ये सभी महत्वपूर्ण सीईओ थे जो हाल ही में नियुक्त किए गए हैं। याद रखना दोस्तों, पेटीएम पेमेंट्स सर्विसेज लिमिटेड के नए सीईओ कौन बन गए हैं, तो यह नकुल जैन बन गए हैं। करेक्ट आंसर है ऑप्शन टू। और अब दोस्तों हम बात करते हैं आज के क्वेश्चन ऑफ द डे की, की जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। क्वेश्चन है कि आमाशय की अम्लता का उपचार करने के लिए प्रयुक्त अम्ल कौन सा है, इसका सही जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। तो दोस्तों आज का लेक्चर यहीं पर एंड होता है। अगर आपको हमारा लेक्चर और आपको हमारी मेहनत अच्छी लगती हो तो इसे लाइक जरूर करें, शेयर भी करें। अगर आप इस चैनल पर नए हो दोस्तों इसे सब्सक्राइब भी जरूर कर ले। Thank you so much guys for watching this video. Bye bye, take care.